हलो मैं हूँ रेश्मी और आप देख रहें मेरे ट्रैवल ब्लॉग और आज मैं आपको लिखे जा रही हूँ दिल्ली का कनाट पलिस ये बिल्कुल दिल्ली के सेंटर में है दिल्ली का हट भी करते हैं इसको यहाँ पे सारे लोग इंजोई करने आते हैं और अपना-पना करतब दिखाने आते हैं ये चारो तरप ओफिस से गिरा हुआ है जो दिल्ली आते हैं एक बार तो यहाँ पे जडूर आते हैं ये सांदार पलेस हैं घुमने के लिए दिल्ली की चकाचोंद को देखना है तो बस ये सीपी में ही है करनाट पलेस और ये है करनाट पलेस का इनर सरकेल तो सुरू करते हैं आज का वीडियो अगर आपने मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक जडूर किजिए मेरी गाड़ी पार्क हो गई है और ये में हेलो अब हम लोग करनाट पेलेस के सेंट्रल पार्क जा रहे हैं तो मैं सेंटर पार्क आ गई हूँ ये आज फ्रेंड्सिप डे है तो बहुत रश है पार्क में कप्पल और पेर में ही दिखेंगे आज लोग यहाँ पे ज्यादा टीनेजर है और ये में येलो ड्रेस में कैसे लग रही हूँ कमेंट सेक्शन में जडूर बताईए गया यहाँ पे ओफिश के बाद सारे लोग टाइम स्पेंड करने आते हैं रिलाक्स करने आते हैं आईए मैं आपको इस पार्क के बिल्कुल सेंटर में लेके जाती हूँ ये पूरा पार्क मेट्रो स्टेशन के उपर बना हुआ है मैं आपको दुसरे तरफ ले जा रही हो पार्क के वहाँ पी धेर सारे लोग खड़े है और ये सानवी को फूल दिग गया है उसको तोड़ना है वो मुझसे पूछ रही है पर्मिशन ले रही है मैंने बोला लो तोड़ लो एक तो चलिए आगे फिर देखते यहाँ पर धेर सारे लोग खड़े हैं और ये कुछ कर्तब हो रहा है सब लोग अपना कर्तब दिखा रहे है वाव ये बहुत अच्छा कर्तब दिखा रही है आपको हमेशा यहाँ पर कोई ने कोई लोग परफॉर्म करते हुए या तो सिंगर आर्टेस्ट कोई ना कोई आपको देखी जाएगा आप यहाँ पर आओगे तो बिल्कुल बोर नहीं होने वाले हो और हम लोग देखके ठंग है तो अराम कर रहे हैं बहुत देर से खड़े थे प्रोग्राम देख रहे थे तो फिर चलते हैं आगे यहाँ से दिल्ली के सारे बड़े बड़े ओफिस से दिखते हैं आपने बहुत सारे सिरियल में यह सारे ओफिस देखे होंगे यह गोपालदा स्टावर जो बहुत सारे सिरियल में आता है परिकमा हाउस अभी मैं आपको एक पोल दिखा रही हूँ जिसपे नेशनल फ्लैग लगा हुआ रहता है अभी किसी कारण के वज़े से हटा दिया है आप उपर के नेशनल ब्यूटी देख सकते हो जिसको बहुत नेशनल ब्यूटी पसंद रहे हैं बहुत ओश्रम लग रहा होगा बिल्कुल साफ आश्मान दिल्ली में जो बहुत कम देखने को मिलता है अब मैं उस जगह खड़ी हो जहां पे सारे आटिस्ट आते हैं जो सीपी वो अपने प्रोग्राम को दिखाते हैं परफॉर्म करते हैं यह चारू तरब एरिया है बैठने के लिए यहां पे बैठ सकते हो लेट सकते हो प्रोग्राम देख सकते हो इंज्वाइ कर सकते हो बिल्कुल रिलाक्स होके यह स्टेप्स बना हुआ है यहां पे लोग बैठते हैं और प्रोग्राम देखते हैं यह चारू तरब का व्यू कम्प्लीट हो गया और मेरी बैठी को फ्रेंड मिल गया और वो खेल रही है फुटबाल अगर आप अपने बच्चों के साथ आते हो तो यहां पे बहुत अच्छा खेलने के लिए उलोको स्पेस जगह मिल जाता है और क्वालिटी टाइम बहुत अच्छे से स्पेंड हो जाएगा बच्चे भी फूल इंजॉय करेंगे अब मैं आपको करनाट पेलिस की चका चोंद वियू दिखाती हूँ यह करनाट पेलिस का इनर सरकील कर लाता है इसको इनर सरकील इसलिए बोलते हैं क्योंकि एक जगह से आप जहां से स्टार्ट करोगे घूमने के लिए वापस फिर घूम फिर के वही पे आ जाओगे यह बिल्कुल गोल है इसलिए इनर सरकील कर लाता है यह यहां बहुत बड़े-बड़े सोर रूम है आपको सारा सोर रूम मिल जाएगा यहां पे सारी पॉपलर ब्रांड मिल जाएगे आपको अलिन सॉली केंटा भी यहां पे ओफिस आवर के बाद लोग घूमने आते हैं शॉपिंग करने आते हैं यहां पे स्ट्रीट शॉप भी बहुत डिमांड में बहुत चलता है आपको बहुत अच्छी अच्छी चीजे मिल जाएगी अगर आपको यहां पे घूमने कभी आना है तो मेट्रो से भी आ सकते हैं नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन है राजीब स्योंक यहां पे आप कम बजट में भी सॉफिंग कर सकते हो बहुत अच्छा से पालिक का बजार भी है उमीद है आपको यह वीडियो अभी पसंद आ रहा हो अगर पसंद आ रहा है तो प्लीज अभी लाइक कर दे और अगर आप डिली आ रहें गूमने के लिए तो मैं उपर एक लिंग दे रही हूं उसमें किलिक करें और देखें मैं बहुत सारे ब्लोग बनाई हूं डिली में गूमने का कहा का गूमना है और कौन सी जगा अच्छी है तो मैं सब जगा का रिव्यू दी हूं ब्लॉक बनाई हूँ, तो आप उसमें किलिक करके देख सकते हैं, यहाँ पे स्ट्रीट वेंडर खाने के लिए भी बहुत अच्छा है, भेल पूरी, पानी पूरी, जिलेबी, यह सब आपको खाने के लिए बहुत अच्छा अच्छा, फूड आइटम भी मिल जाएगा स्ट्र एक परफेक्ट जगह है, गिट टूगेदर के लिए, या फिर कपल के लिए, फ्रेंड के साथ मस्ती के लिए, सब चीज यहाँ पे आपको बहुत अच्छे से मिल जाएगा वीडियो देखने के लिए आपका थैंक यू, उमिद है आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा देखने में, और आपका दिन सुभ हो, थैंक यू